Hello dear student, how are you? I hope all of you are good and all of you are doing great. आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और मन लगा करके अपने एग्जाम की तैयारी कर रहे होंगे। तो जैसा कि मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि मैं आप लोगों को आपके इंग्लिश के लिए जो एडवांस राइटिंग स्किल सेक्शन है, जिसमें notice, letter to editor, report writing और आर्टिकल पूछा जाता है, एक एक करके मैं आप लोगों को सारे चीज पढ़ा दूंगा, जिससे आप लोगों का एग्जाम में इस पूरे के पूरे यूनिट से फुल नंबर जो है स्कोर हो जाए। इससे के दो पहले की वीडियो में मैंने आप लोगों को नोटिस लिखना डिटेल में सिखा दिया था, जिसको आप लोग बहुत ही अच्छे तरीके से सीखे थे, और साथ ही साथ मैंने आपको नेक्स्ट वीडियो में लेटर टू एडिटर सिखाया था, जो भी आप लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ा। और प्रीवियस तीन साल चारों के मैंने आप लोगों को जो जो क्वेश्चंस दिए थे उन सभी को आपने सोल्व किया। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूं report writing. ये भी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, फिर चाहे आर्ट्स, कॉमर्स और साइंस किसी भी स्ट्रीम के स्टूडेंट हैं, उन सभी को report writing तो पूछा ही पूछा जाता है, और इस साल भी आप लोगों को एग्जाम में report writing पूछा जाएगा। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को डिटेल्ड में सिखाने वाला हूं कि report writing होता क्या है और इसको लिखा किस तरीके से जाता है, और एकदम ईजी वे में इस तरीके से मैं आप लोगों को report writing सिखाऊंगा कि आप इसे लाइफ में कभी भी नहीं भूलोगे और पूरा का पूरा फुल नंबर report writing में आप स्कोर करोगे। ठीक है, चलो आप वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिटेल में पहले बताते हैं कि report writing क्या होता है और उसमें बनाया किस तरीके से जाता है। तो समझ लो, report writing का मतलब होता है कि अभी कुछ दिन पहले या बीते समय में, अभी रिसेंट में कुछ दिनों पहले कुछ हुआ है। जैसे आपके स्कूल या आपके कॉलेज में कुछ प्रोग्राम हुआ था, कुछ इवेंट हुआ था, जैसे ब्लड डोनेशन कैंप हुआ था या कोरोना वैक्सीनेशन कैंप लगा था या वन डे क्रिकेट मैच हुआ था यो, या योगा सेमिनार हुआ था या कल्चरल प्रोग्राम हुआ था या आप कहीं से घूम करके आए हैं या सपोज कर लो कहीं आपने रोड एक्सीडेंट होते हुए देखा। तो कोई भी ऐसा चीज जो आप एक दो दिन पहले या कुछ दिन पहले जो चीज देखे हैं, जो चीज हो चुका है, उसके बारे में रिपोर्ट लिखने के लिए कहा जाता है। इसका मतलब है जैसे कि जो नोटिस लिखा जाता है वो हमारे फ्यूचर से रिलेटेड होता है, उसी टाइप का ये जो हम लोगों का रिपोर्ट होता है वो पास्ट के लिए होता है। इसलिए एकदम इस बात को गांठ बांध लेना कि एक रिपोर्ट के अंदर में जो भी नरेशन लिखा जाता है, यानी एक रिपोर्ट के अंदर में जो भी बॉडी या जो भी इंट्रोडक्शन लिखा जाता है या एक रिपोर्ट के अंदर जो भी चीज लिखा जाता है वो हमेशा इमीडिएट पास्ट फॉर्म का होता है। याद रखना, एमसीक्यू के क्वेश्चन में ये पूछता है कि report writing में जो नरेशन होता है वो किस फॉर्म पे होता है, तो इमीडिएट पास्ट फॉर्म पे होता है, यानी अभी कुछ दिन पहले जो चीज हुआ है उसके बारे में आपको रिपोर्ट लिखने के लिए बोला जाएगा। ठीक है, अब जब हम लोग एक रिपोर्ट लिखते हैं तो भाई हर चीज का तो अपना एक फॉर्मेट होता है, तो report writing का भी एक फॉर्मेट होता है। देखो मैं आप लोगों को report writing के लिए जो है वो सबसे ईजी और सबसे कौन सबसे छोटा कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को समझा रहा हूं।
report writing आखिरकार फॉर्मेट क्या होता है। तो जब कभी भी हम लोग report writing लिखते हैं, ये जो हम यहाँ जो डॉट डॉट बॉक्स देख रहे हैं, आपको ऐसा बॉक्स बॉक्स बनाने का कोई जरूरत नहीं है। जब कभी भी report writing लिखा जाता है तो याद रखना सेंटर में सबसे टॉप में उस रिपोर्ट का हेडिंग या टाइटल लिखा जाता है, ठीक है। हेडिंग या टाइटल आप चाहे तो कैपिटल वर्ड में या चाहे तो स्मॉल वर्ड में लिख सकते हो, ये आप पे डिपेंड करता है। जब आप रिपोर्ट का जब आप रिपोर्ट का हेडिंग या टाइटल लिख लोगे तो आप एक रो छोड़ करके left side left side by line करके नाम लिखोगे और क्वेश्चन में हमेशा नाम दिया रहेगा कि आप कौन हैं। अभी हम आप लोगों को दो तीन क्वेश्चन बनवाएंगे, दो तीन रिपोर्ट हम बनाएंगे और दो तीन रिपोर्ट आपको होमवर्क भी देंगे। वहां हम आपको ये सारा चीज बताएंगे कि बाय लाइन में नेम कैसे लिखा जाता है। हाँ, बहुत बार होता है कि बाय लाइन आप चाहें तो हेडिंग के नीचे यहाँ जो है वो ब्रैकेट करके बाय लाइन करके जो है आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं नाम, ठीक है। या चाहें तो बहुत लोग ऐसे भी होते हैं कि जो राइट साइड में होता है वहां भी बाय लाइन मेंशन कर सकते हैं। तो आप पे डिपेंड करता है कि आपको जहां चाहे आप वहां बाय लाइन मेंशन कर सकते हो, लेकिन हम हमेशा प्रेफर करते हैं कि लेफ्ट साइड में बाय लाइन करके अपना नाम लिखना, यानी नाम, इसके बाद उसके ठीक नीचे लिखना प्लेस। अब देखो नाम के नीचे प्लेस जहां लिखता है वहां पे आपको लाइन छोड़ने का यानी रो छोड़ने का जरूरत नहीं है। उसके ठीक नीचे आप प्लेस करके लिखोगे कि जिस जो चीज के ऊपर आप रिपोर्ट लिख रहे हो वो आखिरकार कहाँ हुआ था। इसके ठीक नीचे जो है आपको डेट मेंशन करना है और डेट आप उसी फॉर्मेट में लिखोगे जिस फॉर्मेट में आप नोटिस और लेटर टू एडिटर में लिखते हो। उसके नीचे ठीक एक रो छोड़ करके, उसके नीचे ठीक एक रो छोड़ करके आपको जो है उस रिपोर्ट के बारे में लिखना है कि आप जो रिपोर्ट लिख रहे हो वो है किसके बारे में। अब देखो ये जो रिपोर्ट लिखा जाता है यानी जो बॉडी लिखा जाता है उसके अंदर आपको मेनली किन किन चीजों को लिखना है, और ये जो जो भी आप यहाँ जो भी चीज लिखोगे, यहाँ आप जो भी चीज जो भी बॉडी लिखोगे वो हमेशा इमीडिएट पास्ट फॉर्म में होना चाहिए, इतना याद रखना। अब एक लिखने का पैटर्न होता है, एक तरीका होता है कि आप जिस चीज के बारे में रिपोर्ट लिख रहे हो इंट्रोडक्शन आप उसी से करना, उस रिपोर्ट के बारे में स्टार्टिंग के ही सेंटेंस में बता देना कि ये रिपोर्ट जो है वो क्या है और वो रिपोर्ट जो है ये जिस चीज के ऊपर आप रिपोर्ट लिख रहे हो वो जो है वो कब हुआ था और किस जगह पे हुआ था। इसके बाद उससे रिलेटेड बाकी चीजों को लिखना। जैसे मान लो कि एक ब्लड डोनेशन कैंप के ऊपर आपको रिपोर्ट लिखने बोलेगा तो आप स्टार्टिंग पीरियड स्टार्टिंग सेंटेंस में ही बता देना कि ये रिपोर्ट जो है वो ब्लड डोनेशन कैंप के ऊपर है, ये इतना तारीख को इस जगह में हुआ था, ये चीफ गेस्ट आए थे, यहाँ ये ये चीज हुआ था, उसके बारे में बताना। फिर जो है लास्ट लास्ट में एंड करने से पहले आप उसका थोड़ा सा कंक्लूजन और थोड़ा सा प्रेफरेंस बता देना, यानी आपको जो है उस आप उस इवेंट में जब गए थे या ब्लड डोनेशन कैंप में गए थे तो आपको वहां से जो है क्या सीखने को मिला या आपको कैसा लगा, अपना प्रेफरेंस को भी लास्ट सेंटेंस में बता देना। क्लियर है? आया समझ में? अच्छा से इसका स्क्रीनशॉट ले लो, क्योंकि अब हम इसी पैटर्न में इस साल का आपके model paper में जो आप लोगों को क्वेश्चन दिया है उसका हम report writing सिखा रहे हैं। फिर एक और report writing सिखाएंगे और आप लोगों को तीन क्वेश्चन हम होमवर्क देंगे ताकि आप लोगों का अच्छे तरीके से report writing का प्रैक्टिस हो जाए। ठीक है, चलो देखो।
ये जो आप यहाँ क्वेश्चन देख रहे हैं बॉक्स के अंदर, ये इस साल का क्वेश्चन है जो model paper में पूछा है। देखो क्या बोल रहा है, राय, the electro, the electoral literacy club of your school organised a voter awareness programme in the school campus. यानी कि आपका स्कूल का जो कैंपस है उस स्कूल के कैंपस में जो है क्या हुआ था, एक प्रोग्राम हुआ था जिसका नाम था वोटर अवेयरनेस प्रोग्राम। अब ये वोटर अवेयरनेस प्रोग्राम का मतलब होता है कि लोगों को वोट के लिए जागरूक करना, ताकि लोगों को अपना वोटिंग पावर्स, वोटिंग राइट्स के बारे में पता चले और अपने वोट को जो है वो मिसयूज ना करे और एक अच्छा लीडर को चुनने में जो है वो अपना वोट दे। और ये किसके हेल्प से ऑर्गेनाइज हुआ था, तो द इलेक्टोरल लिटरेसी क्लब। यानी हर स्कूल में कल्चरल प्रोग्राम होता है तो कल्चरल सोसाइटी होता है, स्पोर्ट डे होता है तो स्पोर्ट सोसाइटी होता है, हर किसी का एक ग्रुप बना हुआ रहता है ना, तो इसके द्वारा किया गया था। Write a report in about 80 to 100 words. देखो 80 से लेकर के 100 वर्ड्स में आपको रिपोर्ट लिखना है। हाँ, 80 से 100 वर्ड्स मतलब ट्राई करना कि 80 से कम ना हो और 100 से थोड़ा ज्यादा भी हो तो चलेगा। बोल रहा है, um, for your school magazine describing the event, sign as Mukul या मानसी ऑफ जिला प्लस टू हाई स्कूल रांची। आप कौन हैं? लड़का लोग अपने आप को मुकुल कंसीडर करोगे और लड़की लोग अपने आप को मानसी कंसीडर कीजिएगा। और आप कहाँ पढ़ते हैं? जिला टू हाई स्कूल रांची। और इसी आपका स्कूल में जो है आपका, आपका वोटर अवेयरनेस प्रोग्राम जो हुआ था। क्लियर है? अब चलो, अब जब हम लोग इसको, जैसा मैंने आप लोगों को बताया था कि जब हम लोग रिपोर्ट लिखना स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहले ऊपर में हेडिंग लिखना है। तो देखो सबसे पहले ऊपर में हेडिंग लिख लिए वोटर अवेयरनेस प्रोग्राम। देखो यहाँ पे हेडिंग है वोटर अवेयरनेस प्रोग्राम। हमेशा क्वेश्चन में जिस टॉपिक के ऊपर आपको रिपोर्ट लिखने बोलेगा हमेशा वो टॉपिक होगा। तो यहाँ पे वोटर अवेयरनेस प्रोग्राम हम लोग लिख लिए। इसके बाद देखो एक रो छोड़ करके देखो लेफ्ट साइड में यहाँ पे बाय करके नाम लिखे। हम दोनों नाम इसलिए अभी मेंशन किए हैं ताकि लड़का लोग अपना नाम मुकुल लिखो और लड़की लोग अपना नाम मानसी, एक नाम लिखना। फिर उसके नीचे देखो प्लेस करके लिखे कि ये प्रोग्राम कहाँ हुआ था। तो देखो बोला गया है कहाँ हुआ था भाई, जिला प्लस टू हाई स्कूल रांची बोला गया है ना। तो यहाँ पे मेंशन कर दिए प्लेस में जिला प्लस टू हाई स्कूल रांची। अब डेट मेंशन किए कि ये जो है आपका जो ये प्रोग्राम जो है ये ये यहाँ जो डेट होगा ये डेट आप मेंशन करना आज का, यानी जिस डेट को आप लिखोगे। हम 8 फरवरी 2024 इसलिए लिखे क्योंकि आप जो है एग्जाम देने या तो फिर आर्ट्स के स्टूडेंट हो तो 7 तारीख को जाओगे या तो फिर 8 फरवरी को कॉमर्स और साइंस वाला, इसलिए डेट लिखे। अब एक रो छोड़ करके आपको अब बॉडी स्टार्ट करना है। अब यहाँ पे ध्यान रखना कि इसके अंदर में आप ये जो भी चीज इसके अंदर में लिखा गया है हर ये चीज जो है इमीडिएट पास्ट फॉर्म पे है, यानी पास्ट फॉर्म का मतलब है कि वाज और वेयर यूज होना यहाँ पे जरूरी है। अब देखो किस तरीके से हम देखो इंट्रोडक्शन में ही आपको स्टार्टिंग में बता देना है कि ये प्रोग्राम किसके बारे में है। तो देखो बोल रहा है a voter awareness programme was organised in our जिला प्लस टू हाई स्कूल रांची। हमारे जिला प्लस टू हाई स्कूल रांची में वोटर अवेयरनेस प्रोग्राम हुआ था with the help of the electoral literacy club of our school. बोल रहा है इस इनके मदद से हुआ था। द प्रोग्राम वाज हेल्ड, देखो वाज और वेयर बार बार बोल रहे हैं, सेंटेंस को पास्ट फॉर्म में बदलना है।
The program was held on second February 2024 between 10 A M to 12 P M on our school campus. Campus का स्पेलिंग थोड़ा गलत है, ठीक है। हमारे स्कूल के कैंपस में जो है ये प्रोग्राम जो है वो हुआ था 10 बजे से लेकर के 12 बजे तक। कब हुआ था? 2 फरवरी को हुआ था। वही हम आपको अभी देखो स्टार्टिंग में हम आपको वही समझाएँ कि जब हम लोग यहाँ पे बॉडी मेंशन करेंगे तो इंट्रोडक्शन में आपको सब बता देना है कि प्रोग्राम किस चीज के बारे में था, कब हुआ था और कहाँ हुआ था। इसमें आपको नंबर अच्छा खासा मिल जाता है, ठीक है। अब हम बता दिए कि भाई कब हुआ था, कहाँ हुआ था। अब बताते हैं आगे, the main purpose of this event was to increasing the importance of voting in our life. इस प्रोग्राम का मेन मोटिव था ताकि हम लोगों जो है वो वोटिंग राइट्स के बारे में जाने, ताकि हम लोग अपना वोट जो है वो सही लीडर को दे सके। बोल रहा है our school principal P A L होगा, ठीक है, our school principal, teachers, all staffs as well as all the students were participated in this event. हमारे स्कूल के प्रिंसिपल, हमारे सभी टीचर्स, सभी स्टाफ और यहाँ तक कि सभी स्टूडेंट्स ने इन, इन प्रोग्राम में जो है वो पार्टिसिपेट किया था। अब देखो, अब एक पुलिस कमिश्नर को रख देते हैं। कमी-, हमेशा जब चीफ गेस्ट को रखते हैं ना हम लोग प्रोग्राम में, तो चीफ गेस्ट को जब रखते हैं तो इससे नंबर अच्छा मिलता है। तो कोई भी प्रोग्राम अगर इवेंट वाला हो ना तो हमेशा वहां पे चीफ गेस्ट को रख दिया करना, इससे जो है वो लिखने में आसानी होता है। तो बोल रहा है the police commissioner of our city was the chief guest on this programme. लो जी, चीफ गेस्ट बना दिए। आपको जिसको मन करे आप उसको यहाँ पे चीफ गेस्ट बना देना, जिसको मन करे उसको चीफ गेस्ट आप बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बोला who light the candle and started the programme, जिन्होंने अगर जि-, जिन्होंने मोमबत्ती जलाया यानी कि दिया जलाया और उसके बाद जो है इस प्रोग्राम को स्टार्ट किए। He give a important speech about the power of vote. उन्होंने एक अच्छा स्पीच और एक लंबा स्पीच दिया कि हम लोगों को वोट किस तरीके से देना चाहिए। He also he also taught us how use our vote to select right person as a right as a leader to lead our state and country. उन्होंने बताया कि किस तरीके से हमें जो है अपने वोट को यूज करना चाहिए और एक सही लीडर को जो है हमारे देश और हमारे राज्य के लिए चुनना चाहिए। और आगे बोला है it was a great programme for everyone. ये जो प्रोग्राम जो है ये सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। अब देखो आप इसका कंक्लूजन बता रहे हो, आप अपना प्रेफरेंस बता रहे हो कि आपको जो है ये प्रोग्राम कैसा लगा। बोल रहा है we taught many more things about the importance of vote. हमने वोट के बारे में बहुत सारे चीज़ों के बारे में सीखा। बोला गया है we should under we should under our voting right, we should know होना चाहिए, under our voting rights and use this power for selection of right person as a leader for our country. हमने सीखा कि किस तरीके से हमें जो है अपने वोट को यूज करना चाहिए और अपने देश के लिए एक अच्छे नेता को चुनना चाहिए। It was a life changing movement for all of us, और ये हम सबके लिए जो है वो लाइफ चेंजिंग मूवमेंट था।
अगर आप इतना भी लिखते हो तो आपको अच्छा खासा नंबर या फुल ऑन फुल मार्क्स आपको डेफिनेटली मिल जाएगा, क्योंकि आपने इसके अंदर जो है वो सब चीजों के बारे में बताया, आपने हर एक चीज हर एक पार्ट एकदम अच्छा से डिस्क्राइब किया। अब इसी में कोई स्टूडेंट ये जो बॉडी लिखा जाता है इसी बॉडी को 19-20 करके लिखते हैं, मतलब थोड़ा बहुत इधर उधर करके लिखते हैं। मेन आपको ध्यान ये रखना है कि बॉडी के अंदर जब भी आप कोई चीज लिखोगे तो वो हमेशा इमीडिएट पास्ट फॉर्म का होना चाहिए। वहां उस प्रोग्राम के बारे में कब हुआ था, कहां हुआ था, कैसे हुआ था, कौन चीफ गेस्ट आया था, आपको कैसा लगा, इन सब चीजों के बारे में बताना है। कब हुआ था, कहां हुआ था, कितना बजे से हुआ था, कौन आया था, चीफ गेस्ट कौन था और आपको कैसा लगा, इतना बता देने से आपको फुल मार्क्स मिल जाएगा। ठीक, अब देखो प्रैक्टिस करने के लिए हम आप लोगों को एक और model paper, एक और क्वेश्चन प्रैक्टिस करवाते हैं, फिर हम आप लोगों को तीन, तीन क्वेश्चन देंगे बनाने के लिए। एक दो क्वेश्चन तो ये जो है वो बनाना ही बनाना, साथ ही साथ जो है वो तीन और क्वेश्चन का प्रैक्टिस कर लेना। देखो भाई, तो ये एक क्वेश्चन हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं। देखो क्या बोल रहा है क्वेश्चन पे, बोला जा रहा है यहाँ पे you are, you are Sanjana और Sanjay of Bal Krishna plus two high school Ranchi, a blood donation camp was organised in your school, write a report for your school magazine. बोल रहा है कि लड़का लोग अपने आप को क्या कंसीडर करेंगे, लड़का लोग अपने आप को संजय कंसीडर करेंगे और लड़की लोग अपने आप को संजना। अब कहाँ पढ़ते हैं भाई, Bal Krishna plus two high school Ranchi में। अब आपकी स्कूल में क्या हुआ था, तो एक ब्लड डोनेशन कैंप जो है हुआ था, उसके बारे में आपको क्या करना है, एक रिपोर्ट लिखना है। ठीक है, तो सेम वही है, आप हेडिंग लिखेंगे, देखो ब्लड डोनेशन कैंप सबसे टॉप में, फिर एक रो छोड़ करके बाय बाय करके लड़का लोग लड़के अपना नाम लिखोगे, अपना नाम मतलब संजय और लड़की लोग संजना। इसके बाद देखो प्लेस करके जो स्कूल लिखा गया है वो स्कूल का नाम लिखे, फिर उसके बाद डेट की ये कब हुआ था तो यहाँ मेंशन कर दिए, कब हुआ था नहीं मतलब कब लिख रहे हैं, तो यहाँ हम 8 अप्रैल 2023 इसलिए डाले क्योंकि देखो ये जो है वो ब्लड डोनेशन के बारे में बोला है और ब्लड डोनेशन हम इस तरीके से नोटिस रिपोर्ट को सजाए हैं कि हम ये बता रहे हैं कि ब्लड डोनेशन कैंप जो है वो वर्ल्ड हेल्थ डे जो हर साल 7 अप्रैल को मनाया जाता है, 7 अप्रैल को हुआ था, हम ये माने। आपको अगर इसको मेंशन नहीं करना है तो मत करना, कोई बात नहीं है। कभी-कभी एक्चुअल में जो हम लोगों को रिपोर्ट लिखने बोलता है ना, वो किसी इवेंट के ऊपर बोल देता है। जैसे मान लो वुमेन्स डे हो गया, मदर्स डे हो गया, या एनवायरनमेंट डे हो गया, योगा डे हो गया, ठीक है, और आपका ये हेल्थ, हेल्थ डे हो गया, वर्ल्ड हेल्थ डे, तो ये सब डेट आपको कभी-कभी याद रखना पड़ सकता है। तो बस प्रैक्टिस के लिए हम इस तरीके से आपको बता रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। अब देखो क्या बोल रहा है, A blood donation camp was organized in our Bal Krishna plus two High School Ranchi on the occasion of World Health Day with the help of Red Cross Society. हमारे school Bal Krishna plus two high school Ranchi में जो है वो जो है वर्ल्ड हेल्थ डे के ओकेशन पे एक ब्लड डोनेशन कैंप ऑर्गेनाइज किया गया था, और किसके मदद से, रेड क्रॉस सोसाइटी। एक्चुअल में जो रेड क्रॉस सोसाइटी होता है वो ब्लड बैंक होता है, यानी लोगों का ब्लड कलेक्ट करने का काम करता है और वो ब्लड जो है वो जरूरतमंद हॉस्पिटल तक पहुंचाने का काम करता है। ये एक तरीके का ब्लड बैंक होता है। आगे क्वेश्चन पे बोल रहा है।
आगे क्वेश्चन में बोल रहा है the programme was held on seventh April, seventh April हुआ 2023, between ten A M to four P M on our school campus. हमारे स्कूल के कैंपस में जो है वो सुबह के 10 बजे से रात शाम के 4 बजे तक जो है ये प्रोग्राम हुआ था। Some doctors from our Red Cross Society gave their service in this programme, और कुछ डॉक्टर्स लोग जो है यहाँ पे आए थे जिनके थ्रू ये प्रोग्राम हुआ। आगे बोल रहा है before started the programme a high grade doctor gave a speech on the advantage of blood donation. और प्रोग्राम स्टार्ट होने से पहले जो डॉक्टर थे उन डॉक्टर में से एक जो बड़े डॉक्टर थे उन्होंने क्या किया, एक बड़ा स्पीच, एक अच्छा खासा स्पीच जो है उन्होंने दिया था किसके ऊपर, ब्लड डोनेशन के ऊपर। इसके बाद आगे क्या बोल रहा है कि our principal, teachers, all staffs as well as all the students were presented in this event. यहाँ तक कि हमारे स्कूल्स के प्रिंसिपल्स, सभी स्टाफ्स और साथ ही साथ सभी टीचर्स और यहाँ तक कि सभी स्टूडेंट इस प्रोग्राम में जो है वो थे और मौजूद थे। आगे बोल रहा है all the people filled out the form before donating blood, और ब्लड डोनेशन करने से पहले सभी लोगों ने जो है एक फॉर्म भरा। आगे बोल रहा है, आ, आगे लिख सकते हैं first of all our principal sir gave his blood and started the programme. सबसे पहले हमारे जो प्रिंसिपल सर है उन्होंने ब्लड डोनेशन किया और उसके बाद धीरे धीरे उसके बाद सभी लोगों ने जो है वो ब्लड डोनेट करने का काम किया। After that, the, after that all staff, teachers and other students were also donated their blood. उसके बाद बाकी लोगों ने भी जो है वो ब्लड डोनेट किया। Around 100 units bloods were collected through this program. और लगभग इस पूरे प्रोग्राम से लगभग 100 यूनिट्स ब्लड जो है वो इस प्रोग्राम के द्वारा कलेक्ट किया गया। After the donation of blood everyone ate some fruits and drink juice. और इसके बाद सभी लोगों को जो है वो कुछ कुछ फ्रूट्स, कुछ कुछ फल और पीने के लिए जूस दिया गया। बोला गया आगे blood donation is a noble work. अब देखो, अब आप अपने बारे में बता रहे हो, अपना कंक्लूजन दे रहे हो, अपना प्रेफरेंस दे रहे हो कि आपको जो है ये ब्लड डोनेशन कैंप कैसा लगा। तो आप बता रहे हो कि blood donation camp is a noble work, we, we should donate our blood to save other life. Blood donation जो है वो बहुत ही महान काम है, बहुत अच्छा काम है और हम सभी लोगों को जो है वो ब्लड डोनेट करना चाहिए। समझ में आया? तो इस तरीके से जो है आपको रिपोर्ट लिखना है। दो रिपोर्ट हम आप लोगों को बता दिए, इस रिपोर्ट को कैसे लिखना है, क्या लिखना है, हर चीज हम आप लोगों को समझा दिए। कभी-कभी क्या होता है डिट्टो ब्लड डोनेशन कैंप जो है वो एग्जाम में मांग देता है, तो आप इसको अच्छा से याद कर सकते हो। इसके अंदर आप सभी तरीके के रिपोर्ट को डाल सकते हो, बस एक्सीडेंटल रिपोर्ट को छोड़ के। ठीक है, हो गया। अब हम आपको जो है वो तीन, ये हम आप लोगों को तीन रिपोर्ट जो है हम आप लोगों को प्रैक्टिस करने के लिए दे रहे हैं। पहला रिपोर्ट जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे, पहला रिपोर्ट जो हम दे रहे हैं वो किसके ऊपर है, वन डे क्रिकेट मैच के ऊपर है। यानी आपके स्कूल या कॉलेज में वन डे का क्रिकेट मैच हुआ था, उसके बारे में रिपोर्ट लिख के बताना। सेकंड जो रिपोर्ट हम दे रहे हैं वो क्या बोल रहे हैं कि यू आर राजा, राजा या रानी ऑफ आरबीएस कॉलेज बोकारो। क्या हुआ था भाई, an annual स्पोर्ट्स डे, आपके स्कूल या कॉलेज में एन एनुअल स्पोर्ट डे जो है वो हुआ था। इसके बाद तीसरा में बोल रहे हैं कि आपके कॉलेज या स्कूल में क्या हुआ था, वर्ल्ड वुमेन डे सेलिब्रेट किया गया था, यानी वर्ल्ड वुमेन्स डे आपके कॉलेज में मनाया गया था, उसके लिए आपको रिपोर्ट लिखना है बस। और इन सभी का सभी, इन तीनों का तीनों रिपोर्ट आप बनाओगे और हमको आप टेलीग्राम चैनल में आप लोगों के लिए जो ग्रुप बनाए हैं उस ग्रुप पे आप हमको इसका सोल्यूशन भेजोगे, क्योंकि हमको देखना है कि आप रिपोर्ट किस तरीके से लिख रहे हो, क्योंकि हम आप लोगों को सिर्फ पढ़ा के छोड़ने का काम नहीं करते हैं, हम आप लोगों के ऊपर कंप्लीट मॉनिटरिंग करते हैं, कंप्लीटली गाइड करते हैं, ये देखते हैं कि एक्चुअल में आपको कुछ रिजल्ट में इंप्रूवमेंट हो रहा है या नहीं। तो ये जितना भी हम आपको रिपोर्ट लिखने बोले हैं ये सारा रिपोर्ट आप हमको बना के ग्रुप में जो है वो सेंड करोगे, ठीक है। चलो, वीडियो पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। और इससे पहले अगर आपने रिपोर्ट का कोई सेक्शन नहीं देखा है या इंग्लिश का या बाकी आपका कोई भी subject, accounts, business study, ETP, English, कोई भी सब्जेक्ट अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो उन सभी का कंप्लीटली वीडियोज हम आप लोगों को अपलोड कर दिए हैं। Chapter by chapter MCQ, chapter by chapter subjective, PYQs, model paper, everything, हर चीज आपको यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगा। Rahul Commerce Academy इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल को ऑल पे प्रेस करके जरूर रखना। वीडियो कैसे लगी, पसंद आया या नहीं आया, आपको समझ में आया या नहीं आया, कमेंट करके हमको जरूर बताना, ठीक है। चलो जी, बाय, टेक केयर।